नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Nature Care Farm के यूट्यूब चैनल में। जैसा कि आपको पता है, हम इस चैनल में Fish Farming, पोल्ट्री Farming और ब्लैक सोल्जर Farming से रिलेटेड वीडियोस लेके आते हैं। तो उसी के उसमें आज ये वीडियो है Fish Farming से रिलेटेड। जैसा कि आपने थंबनेल देखा है, Ph और alkalinity, चूना क्यों और कितना मिलाएं, बीमारियों से कैसे कंट्रोल करती है alkalinity यानी कि क्षारीयता, तो इन सब के बारे में आज हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में कि आखिर जो हम चूना मिलाते हैं अपने टैंक में, बायोफलाॅक में या पॉन्ड में, तो उसको क्यों मिलाते हैं, वो चूने से क्या-क्या फ़ायदे होते हैं और कितना आपको मिलाना है, ये कैसे आप तय करेंगे। जनरली आपने को बताया गया होगा कि आप Ph चेक कीजिए, अगर आपकी Ph 8 से नीचे है तो आप उसमें चूना मिलाएं और PH 8 से ज़्यादा है तो ना मिलाएं, या कैल्शियम कार्बोनेट और चूना उसमें से जो भी आप मिलाना चाहें। लेकिन ये गलत है, ऐसा नहीं होता है। PH और चूना या कैल्शियम कार्बोनेट का रिलेशन नहीं है। PH अलग चीज़ है और alkalinity अलग चीज़ है, ये दोनों एक दूसरे से रिलेटेड हैं। लेकिन जो चूना मिलाया जाता है वो PH चेक करने की बजाय alkalinity को चेक करके मिलाया जाता है कि आपके पानी की alkalinity कितनी है, वो डिसाइड करता है कि आपको कितना चूना या कितना कैल्शियम कार्बोनेट मिलाना है। जैसा कि आपको पहले कुछ ट्रेनरों ने बताया था कि नमक कितना मिलाना है, कि आप उसका टीडीएस चेक कीजिए और आप 1500 या 2000 टीडीएस करने के लिए तब तक नमक उसमें मिलाते रहिए। फिर बाद में जब उस पर मैंने salinity की वीडियो डाली थी तो तब वो बोलने लग गए कि आप पानी को पी के देख लीजिए पहले कि आपका पानी नमकीन है या नहीं है, और उसके हिसाब से आप नमक मिलाइए। तो ऐसे ट्रेनरों से बच के रहिए। जैसे कि आप salinity को चेक करते हैं, salinity को चेक करके आप डिसाइड करते हैं कि आपको कितना साल्ट या कितना नमक आपको पानी में मिलाना है। वैसे ही कैल्शियम कार्बोनेट या चूना मिलाने के लिए आपको alkalinity चेक करना होता है कि आपके पानी की alkalinity कितनी है। अब जो alkalinity है वो 75 से 300 तक Fish Farming में रखी जाती है, लेकिन 200 से लेके 250 ppm तक सबसे अच्छी होती है। जैसे Ph हम कहते हैं कि 6 से 9 तक आपको Ph रखना है, लेकिन आप 7 से 8 के बीच में रखें आपको फ्लैक्चुएट हो। लेकिन वैसे ही आपका 75 से 300 तक आप alkalinity होनी चाहिए, इससे कम या ज़्यादा होगी तो फिर स्ट्रेस में आ जाएगी। लेकिन आपको 200 से 250 ppm तक alkalinity रखनी है।
अगर आपको अच्छा कल्चर करना है। अब इस alkalinity से होता क्या है इसके बारे में हम देखें। एक तो ये Ph को फ्लैक्चुएट नहीं होने देती है। जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता है या घटता है तो आपका Ph फ्लैक्चुएट होता है। मॉर्निंग में आपका Ph 9 था, इवनिंग में आपका PH 6 हो गया और फिर वापस मॉर्निंग में फिर 9 आ गया। ऐसे घटता बढ़ता रहेगा तो अगर डेढ़ दो PH आपका 7 से 9 चला गया या 9 से 7 चला गया, ये फ्लैक्चुएशन अगर आपके पानी में होता रहेगा तो फिश स्ट्रेस में आएगी और उसमें डिजीज आएंगी। तो इस फ्लैक्चुएशन को alkalinity रोकती है। alkalinity होती है उसका बफर एजेंट उस पानी का कि कितना बफरिंग करेगा वो। जैसे ही PH डाउन होने लगेगा वो तुरंत उसको ऊपर करेक्शन कर देगा वो, तो आपका PH को फ्लैक्चुएट होने नहीं रहेगा, कांस्टेंट रखेगा PH. अगर 7 है तो 7.2 7.3 तक जाएगा, फिर वापस वो 7 तक आ जाएगा। ऐसा नहीं कि 7 से 8 चला गया और 8 से फिर 7 आ गया, तो ये नहीं होने देगा। मेन कारण alkalinity का यही होता है और alkalinity का मेन काम भी यही होता है। लेकिन अगर alkalinity आपके पानी में कम होती है तो खास करके जैसे आपके देसी मांगूर है, सिंगी है, पंगेसियस है, विदाउट स्केल वाली जो फिशेस हैं, इनमें अल्सर की प्रॉब्लम आने लग जाती है, white spot, red spot, skin disease, bacterial infection, fungal infection, ये सारी डिजीज़ आपको ज़्यादा आएंगी अगर आपके पानी की alkalinity कम है। तो ध्यान रखें, आपको alkalinity बहुत ज़रूरी है। जितना आप Ph चेक करते हैं उतना ही alkalinity चेक करना भी आपको बहुत ज़रूरी है। आप Ph देखते हैं, PH आपका, क्योंकि आप हर समय या तो इवनिंग में चेक करते हैं या हर समय मॉर्निंग में चेक करते हैं। PH जब भी चेक करें तो मॉर्निंग में भी करें, डे में भी करें और इवनिंग में भी करें। अगर आपका PH फ्लैक्चुएट हो रहा है तो आपके पानी की alkalinity कम है। आप तुरंत alkalinity अपने पानी की बढ़ाइए और alkalinity ज़रूर चेक करें और 200 से 250 तक आप अपनी alkalinity को रखें। चूना या कैल्शियम कार्बोनेट मिलाकर हम alkalinity को मेंटेन करते हैं और बहुत सारे समय ऐसा होता है कि हमें चूना मिलाना पड़ता है अपने तालाब में या बायोफलाॅक टैंक में, क्योंकि और प्रॉब्लम आ रही होती है। चूना सिर्फ PH और alkalinity के लिए ही नहीं मिलाया जाता, बहुत सारे काम करता है चूना। जैसे मत्स्य पालन में बहुत ही उपयोगी होता है। चूना का प्रयोग करने से तालाब रोग मुक्त होता है, यानी कि आपकी बीमारियां कम आएंगी चूना अगर आप लगातार मिलाते हैं। इसके अलावा चूना तालाब में निम्नलिखित क्रिया को नियंत्रित करता है, जैसे तालाब के PH को नियंत्रित करता है। PH बढ़ाता नहीं है, PH को नियंत्रित करता है, यानी कंट्रोल करता है, न ज़्यादा गिरने देता है ना बढ़ने देता है। बफरिंग एजेंट होता है, बफर सॉल्यूशन के तौर पर भी चूना का यूज किया जाता है। गंदगी को साफ करता है तालाब की। नंबर तीन, ऑक्सीजन की मात्रा बढ़ाता है, डिजॉल्व ऑक्सीजन को भी बढ़ाता है, प्रॉपर हेल्प करता है डिजॉल्व ऑक्सीजन को बने रहने में चूना मिलाने से। तालाब में अम्लीय क्षारीय माध्यम को नियंत्रित करता है, यानी कि सेवन से नीचे और सेवन से ऊपर जो Ph होती है, ऊपर जाएगा तो एल्कलाइन क्षारीय माध्यम होगा, नीचे आएगा तो एसिडिक होगा तो एसिडिक और एल्कलाइन Ph को मेंटेन करने का काम करता है, बफर सॉल्यूशन का काम करता है चूना। तालाब में उत्पन्न होने वाले जीवाणु, फफूंद एवं बैक्टीरिया को मारता है, बैक्टीरियल फंगल इन्फेक्शन को भी चूना ख़त्म करता है। तो बहुत सारे समय हमें ऐसा होता है कि चूना मिलाने की ज़रूरत पड़ती है फंगल इन्फेक्शन, बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ख़त्म करने के लिए। पानी गंदा हो जाता है, उसे साफ़ करने के लिए, तो उस समय आप alkalinity ज़रूर चेक करें, यानी कि आपने ज़्यादा मिला दिया, alkalinity 300 क्रॉस चली गई तो आपको प्रॉब्लम हो जाएगी। Biofloc fish farming की training, black soldier fly farming की ट्रेनिंग और पोल्ट्री फार्मिंग की ट्रेनिंग, ये दोबारा से फिर से ट्रेनिंग हमारे फार्म पे शुरू हो जाएंगी इसी मंथ एंड तक। तो जिन लोगों ने व्हाट्सएप पे रजिस्ट्रेशन कराया हुआ है तो वो दोबारा से कंफर्म कर लीजिए। तो डेट फिक्स होते ही नेक्स्ट वीडियो में आपको डेट भी बता दी जाएगी या व्हाट्सएप से आपको मैसेज भेज दिया जाएगा। Thank you, thank you very much. अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक्स।